तो हम अपनी गुफ्तगू का सिलसिला बरकरार रखते हुए अब हम बात करेंगे ECE के वे फॉरवर्ड पे, यानी जो कुछ इस वक्त हमारे यहाँ जो हमारी प्रीवियस जो एजुकेशनल पॉलिसीज़ थी उनके तहत जो अब तक रिफॉर्म्स आई हैं उसको मज़ीद कैसे बेहतर कर सकते हैं और अपनी कमी कोताही पे काम कैसे कर सकते हैं। तो हमारे जो फेडरल और प्रोविंशियल रीजनल गवर्नमेंट्स हैं उन्होंने बहुत सी स्ट्रैटेजीज़ ऐसी बनाई हैं जिनको इम्प्लीमेंट किया जा सके, और ये रिसेंट जो हमारे एजुकेशनल पॉलिसीज़ थी उनमें ख़ास तौर पे ये चीज़ें मौजूद थीं कि आप ECE के जो रूम्स हैं वहाँ पे जो असातिज़ा हैं और जो प्रोसेस चल रहा है स्कूलों के अंदर उनको ख़ास तौर पे इम्प्लीमेंट करें और उनको मॉनिटर करें। और फिर जो सबसे बड़ी बात है एडिशनल बजट की, तो ये कि भाई उन सारे इक्विपमेंट को प्रोवाइड करने के लिए छोटे बच्चों की फैसिलिटीज़ के लिए एक तो आपको पता है कि एक एजुकेटर होता है या दो एजुकेटर होते हैं as per the number of students, और उनके साथ कुछ अटेंडेंट भी होते हैं जो छोटे बच्चों को हैंडल करते हैं। तो फिर उसके लिए बजट भी दिया जाता है। फिर ये बजट टीचर्स ट्रेनिंग पे भी इन्वेस्ट होता है कि भाई इन असातिज़ा की इन सर्विस ट्रेनिंग किस तरह से करनी है। फिर अब बहुत से ऐसे स्कूल हैं जहां हम इसी के रूम्स खोलना तो चाहते हैं लेकिन रूम्स ही अवेलेबल नहीं हैं या ऑलरेडी बच्चों की तादाद इतनी ज़्यादा है। तो ये भी तय पाया कि हम एडिशनल रूम्स जो हैं वो भी कंस्ट्रक्ट करेंगे ताकि सारे बच्चों को मौका मिले कि वो भी ECE के डिफरेंट जो कॉर्नर्स हैं उससे लुत्फ़अंदोज़ हो सकें। फिर एक बड़ी जो बात मैं समझती हूँ वो ये है कि ECE के कैडर ही बिल्कुल अलग किया जाए। ECE के ट्रेनर्स, एजुकेटर्स अलग हों, उनकी अच्छी सी तरबियत हो, उनको बच, छोटे बच्चों की जितनी भी जिस्मानी, ज़हनी और जो लैंग्वेज की उनकी नशो नुमा है, डेवलपमेंट है, उसके ऊपर उनको ख़ास तौर पर तरबियत दी जाए। और फिर ऐसे सारे असातिज़ा को स्कूलों में सपोर्ट दी जाए और उनको रेलेवेंट मटेरियल प्रोवाइड किया जाए। फिर हमने ये भी सोचा कि फ्लेक्सिबल अप्रोचेज़ होनी चाहिए, यानी एक स्ट्रिक्ट कंट्रोल जो हम कह रहे थे ना, जो असातिज़ा के लिए भी ठीक नहीं। हमने जो हमारी ग्लोबल रिफॉर्म पॉलिसी थी जर्म, उसके हवाले से भी बात की थी कि स्ट्रिक्ट टॉप डाउन कंट्रोल जो है वो ECE के लिए मुनासिब नहीं है, क्योंकि ECE में बच्चे छोटे हैं, अभी वो अपनी मर्ज़ी से सीखेंगे और वाकई उनको उनकी मर्ज़ी दी जानी चाहिए कि वो सीखें। तो इतना स्ट्रिक्ट कंट्रोल जो है वो असातिज़ा पे भी नहीं होना चाहिए कि उनसे नताइज मांगे जाएं कि भाई इतने परसेंट बच्चे आपके पास हों, इतने परसेंट जो हैं वो ए प्लस ले रहे हों या ए ग्रेड ले रहे हों, तो उसमें से उनको बाहर निकाला जाए और इसको फ्लेक्सिबल किया जाए। फ्लेक्सिबल करने के साथ साथ इनको मेन स्ट्रीम का हिस्सा भी बनाया जाए। ये ऐसा नहीं है कि अगर आपने इनको फ्लेक्सिबल किया तो फिर अब ये वो चाहें तो ECE प्रोवाइड करें, चाहें तो ना करें, ऐसा भी नहीं, बल्कि उसको मेन स्ट्रीम का हिस्सा तस्लीम करते हुए एक ख़ास हद तक फ्लेक्सिबिलिटी दी जाए।
फिर proper system for supervising and monitoring. हम ये बात कह रहे हैं कि सुपरविजन और मॉनिटरिंग ऐसा फेल नहीं है कि आप लोगों को ज़बरदस्ती करें या उनको कुछ ख़ास बेंच मार्क्स के हवाले से जांचें और उनके बारे में स्ट्रिक्ट जजमेंट्स दें, बल्कि असल बात यह है कि आपको उनके हालात, उनके कॉन्टेक्स्ट को देखते हुए उनकी कमी या कोताही को दूर करना है। जो सहूलियात उनको मयस्सर नहीं है वो सहूलियात उनको प्रोवाइड करनी है। जिस एरिए में वो कमज़ोर हैं उस एरिए में उनकी ट्रेनिंग करनी है, और अगर किसी वजह से भी वो स्कूल की सपोर्ट चाहते हैं तो आपको वो सपोर्ट प्रोवाइड करनी है। ना सिर्फ ये कि किसी ख़ास इंस्टीट्यूट को, जैसे किसी एक स्कूल में, बल्कि आपके जो डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट है, जो आपकी प्रोविंशियल गवर्नमेंट है और जो आपकी फेडरल गवर्नमेंट है, ये सारी गवर्नमेंट्स जो हैं वो ECE के लिए अपने बजट्स को और अपनी मॉनिटरिंग को और अपनी सुपरविजन को मुख्तस करें ताकि लोगों की मदद हो सके और बच्चे बेहतरीन नशोनुमा पाएँ। इसका कतन कंट्रोल मकसद नहीं है, बल्कि हेल्प आउट करना है।